असलाम अलेकुम बच्चों कैसे हैं आप सब उमीद करती हूँ आप सब खेरियत से होंगे अच्छा तो आज हम एक चीज पढ़ेंगे पहले ये आप सब को पता होगा कि आप लोग के घर में कुछ फल आते हैं फल तो सब के घर में आते हैं और सब बहुत शौक से भी खाते हैं अच्छा उसमें से एक फल होता है जो के सब बच्चों को बहुत पसंद होता है वो होता है केला और वो कितना नरम होता है अराम से खा लेते हैं हम कितना अच्छा भी होता है है ना तो वो कितना नरम भी होता है तो केला बहुत नरम होता है वो हम अराम से खा लेते हैं अच्छा तो एक और फल भी होता है जो हमारे घर में आता है दरग तो पर भी लगता है वो होता है अमरूद अमरूद तो हमें ममा काट के देती हैं अकसर काट के देती हैं लेकिन हम उसको वह से भी खाते हैं तो वो कितना सक्त होता है हमसे थोड़ा मुश्किल से वो काटा जाता है और मुश्किल से खाया जाता है केला कितना नरम होता है वो हम कितने मज़े से फटा फट खा लीते हैं अमरूद में लेकिन हमें थोड़ा सा सक्त उसमें बीज भी होते हैं थोड़े सक्त सक्त से तो अमरूद तो सक्त होता है और केला नरम होता है अच्छा और गर में हमा, हम सबके घर में सोफे होते हैं, होते हैं ना सबके घरों में, हम सोफे पर बैठते हैं, तो सोफा कितना नरम होता है, हमें कितना मज़ा आता है, उस पर बैठके कभी-कभी हम उस पर सो भी जाते हैं, है ना, तो कितना नरम होता है सोफा, और कभी-कभी जब हम जमी जमीन पर बैढते हैं, तो जमीन एक कितने सखत होती है? है ना सखत होती है न है जमीन? अच्छा ये तो मैंने आपको कुछ चीजों के बारे में बता दिया कि तुनसी नरम होती है कौन सी सक्त होती है अब हमें जरा बुक में भी कुछ तस्वीरों के जरीए से बताया हुआ है कि कौन सी चीज नरम होती है और कौन सी सक्त होती है बुक पर आ जाते हैं सब अपनी उर्दू की प्रियर 2 की किताब का सफ़ा नंबर 83 खोलेंगे यानि के 83 अच्छा यहां पर हमें कुछ तस्वीरे दायते दी हुई है जो के हैं पढ़िये और रंग भरिये और यहां पर हमें आज की तारीग भी डालनी है याद से अच्छा देखते हैं सफ़े में हमें दिया हुआ क्या है अच्छा तो इस सफे में हमें दो तस्वीरें दी वही है एक तस्वीर है इट की और दूसरी है तक्किये की तस्वीर अच्छा इट देखिए आपने घर बनाने में इस्तामाल होती है इतनी भारी होती है और कभी उठाइए हाथ में कितनी सख्त होती है तो इट क्या होती है इट सक्त होती है और नीचे दूसी तस्वीर हमारे पास है तक्ये की तक्या तो कितना नरम होता है इस पर हम रात को सर रखके सोते भी हैं क्योंकि नरम होता है इसलिए सोते हैं तो यह है तक्या जो के बहुत नरम होता है अच्छा यहां पर हमें लिकर भी दिया हुआ है सक्त और नरम उनको पढ़ लेते हैं एक बार स्क्त स्क्त नरम नरम अच्छा तो आब हमें पता चल गया के सक्त कौन कैसा होता है नरम कैसा होता है इसके हमें इसमें फर्क करना आ गया अच्छा तो ये सब करने के बाद हम इसमें रंग भी भरेंगे जो कि हमें बहुत अच्छा लगता है रंग भरना तो हमें कितना पशन्द है तो इन दोन तस्वीरों में हम अच्छा-च्छा सा रंग भी भरेंगे और सारा काम करके कि हम अपनी मामा को दिखाएंगे ताके वो देखें कितना प्यारा काम किया है आपने ठीक है तो ये थी हमारी आज की क्लास जो के खतम हो गई मुझे उमीद है आपको बहुत मज़ाया होगा कल मैं आपके लिए और अचके चीज़ें लेकर आउंगी जब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा अलाफिस